Hello students, welcome to my class. Today we will do the pending sums of the exercise 6.2. The question seventh, if two angles of a triangles are of the same measures and third angle is 45 degree. अगर आपको ट्रायंगल के कोई भी दो एंगल्स सेम हैं, ठीक है, सेम है वो एंगल्स, ठीक है, लेकिन हमें पता नहीं वो कौन से हैं, तो हम उनको एक्स एक्स फाइंड कर लेंगे, ठीक है। और थर्ड एंगल जो 40 degree 45 degree more than each of these angles, जो थर्ड एंगल है वो 45 डिग्री मोर देन है किससे, जो ईच ऑफ दीज एंगल, दोनों एंगल से, ठीक है। तो एक्स प्लस फोर्टी फाइव हम राइट कर देंगे। तो हमारे पास एक एंगल एक्स आ गया, दूसरे एंगल भी एक्स है क्योंकि उन्होंने दो एंगल सेम कहा है, और थर्ड एंगल जो है इन दोनों में से किसी भी एंगल में 45 प्लस करके आप ले सकते हो। तो हमारे पास तीन एंगल्स आ गए, ठीक है। अब तीन एंगल्स का सम क्या होता है, 180 डिग्री, ठीक है, according to angle sum property. तो x plus x plus x plus forty five degree, ठीक है, x plus x two x हो गए, उसमें टू एक्स में प्लस एक्स करेंगे थ्री एक्स हो जाएंगे, फोर्टी फाइव को पहले उधर ले जाओ माइनस में आ जाएगा, फिर जो थ्री है वो डिवाइड कर लो, ठीक है, आपके पास एक्स की वैल्यू आ जाएगी। एक्स की वैल्यू आने से फर्स्ट एंगल आपके पास आ गया, क्योंकि फर्स्ट एंगल क्या है बेटा, एक्स है, इसलिए एक्स जो हमारे पास आया था वही फर्स्ट एंगल हो गया forty five degree. Second angle भी सेम हो गया forty five degree. Third angle जो है आपका फर्स्ट एंगल या सेकंड एंगल से 45 मोर है, तो मैंने 45 इसमें प्लस कर दिया, आपके पास आ गया 90 डिग्री, ठीक है। See the eighth question, in the given figure find this one, इस आप इन, इन एंगल्स के सम की वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी है, ठीक है। अब ये एंगल्स कौन से दे रखे हैं आपको, जो ये गिवन है, ये आपको पेंटागन दिख रहा है एक बेटा, pentagon means five sides diagram, A B B C C D D E E A, ठीक है। और इसके पांच ही एंगल्स हो गए, A angle, B angle, C angle, D angle, E angle, ठीक है। इन एंगल्स का प्लस जो है वो आपने फाइंड आउट करना है कि कितना होगा, ठीक है। वो ये लिख रखा है बेटा, हम सिर्फ एंगल ए भी बोल सकते हैं इसको, और इसको ऐसे बोल सकते हैं ई ए बी, जो एंगल आप बोल रहे हो उसको आप सेंटर में रखोगे, ठीक है। ई ए बी भी कह सकते हो और एंगल ए भी कह सकते हो ओनली। इन्होंने ई ए बी दे रखा है, ऐसे इसका A E D, A D C, ठीक है, ए बी सी, ऐसे ये एंगल्स दे रखे हैं हमें, इनका सम हमें फाइंड आउट करना है। तो हमने क्या ले लिया, इनको तीन Triangles में डिवाइड कर लिया, ठीक है, क्योंकि हमारे पास ट्रायंगल की ही प्रॉपर्टी है, उसके अकॉर्डिंग ही हमें निकालना पड़ेगा। तो फर्स्ट ट्रायंगल आप, मैं ले रही हूँ first triangle A E D, ठीक है, या ई ए डी, आप कैसे भी इसको राइट कर सकते हो। इसमें अब तीन एंगल्स बन रहे बेटा, दिस वन, एक एंगल ये वाला, ठीक है, और एक एंगल ये, क्लियर। तो इन एंगल्स को मैं कैसे लिखूंगी, इनको पूरा नेम दूंगी मैं, जैसे ई ए डी तो ये वाला एंगल हो गया, अगर मैं बोल दूं ए ई डी तो ये वाला एंगल हो गया, अगर बोलें ई डी ए तो दिस वन एंगल, ठीक है। तीनों एंगल का सम क्या लिख लिया, 180। Same as second triangle में और थर्ड ट्रायंगल में ऐसे मैंने सबका राइट कर लिया, ठीक है। तीन क्वेश्चंस मेरे पास होगी, 1 2 3, जो फर्स्ट क्वेश्चन है इस और सेकंड है, थर्ड है, इनको ऐड कर लिया। ऐड करने पर बेटा जो इक्वल टू के लेफ्ट साइड होती हैं, ठीक है, ये ये साइड होगी, देखो एक ये साइड होगी, एक ये साइड होगी और एक ये साइड होगी, ठीक है, इक्वल टू के लेफ्ट, इन तीनों को मैंने ऐड कर लिया, ठीक है। इक्वल टू का साइन डालकर जो तीनों क्वेश्चंस के राइट साइड है 180, 180, 180, इनको इक्वल टू के राइट में ऐड कर लिया, ठीक। अब मैंने जो रेड मार्कर से अंडरलाइन कर रखा है, ठीक है, वो एंगल्स को मैंने प्लस कर लिया और उन एंगल्स को प्लस करके क्या बनता है, देखिए सिर्फ एक एंगल बनेगा ई ए डी। अब देखो ई ए डी ये, ठीक है, दूसरा है D A C this one and C A B this, इन तीनों एंगल्स को जोड़ के मेरे पास एंगल बन रहा है ई ए बी, ठीक है, मैंने ई ए बी लिख दिया यहाँ पर। जो ग्रीन मार्कर है A D E A D C, A D E this one angle और ए डी सी ये वाला एंगल, ठीक है, इन दोनों एंगल को जोड़ के क्या बनेगा आपका ई डी सी एंगल बन जाएगा, या सी या सी डी ई भी लिख सकते हो इसको, ठीक है। ये साइड वाले जो हैं आप आगे पीछे कर सकते हो, लेकिन जो एंगल आप ले रहे हो वो सेंटर में ही रहेगा डी। इन दोनों एंगल्स को जोड़ के ई एंगल बन जाएगा, ठीक है। ऐसे मैंने सभी एंगल को जो प्लस हो रहे थे वो उनको प्लस कर लिया और सिंगल सिंगल एंगल में कन्वर्ट कर लिया और इनका सम आ गया 540। तो आपका जो क्वेश्चन है वो प्रूफ हो गया। ये बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। Find X and Y, X and Y figure में दे रखे हैं, आपको इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है। एक्स और वाई फाइंड आउट करने के लिए देखिए कि कौन सा रूल अप्लाई होता है, आप खुद देख सकते हो बेटा। पहले एक्स देखिए, एक्स जो है ट्रायंगल के बाहर एंगल बना हुआ है, ठीक है, और ट्रायंगल के बाहर जो एंगल होता है वो एक्सटीरियर एंगल होता है, और उसकी प्रॉपर्टी क्या है कि अंदर वाले दो एंगल जो है उनका सम के इक्वल होता है। तो मैंने एक्स को फोर्टी प्लस सिक्सटी के इक्वल रख लिया, ठीक है, forty plus sixty hundred, X की वैल्यू हंड्रेड आ गई। अब मैंने ले ली, ठीक है, कोई स्मॉल ट्रायंगल नहीं लिया, बड़ी ले रही हूँ मैं ट्रायंगल ए बी सी, पूरी बिग ट्रायंगल ले रही हूँ ए बी सी। इसमें angle A plus angle B plus angle C is equal to one eighty, angle sum property लग गई। अब इसके बाद एंगल ए की वैल्यू कितनी है, सिक्सटी गिवन है, सिक्सटी पुट कर दिया। बी की वैल्यू एट्टी गिवन है, एट्टी डिग्री राइट कर दिया। एंगल सी की वैल्यू जो है वाई दे रखी है, वाई राइट कर दिया, is equal to one eighty. इन दोनों को प्लस करके आप राइट साइड में ले जाओ, माइनस हो जाएगा और वाई की वैल्यू आपके पास फोर्टी डिग्री आ जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए tenth, in the given figure D E parallel B C, D E और बी सी दो लाइंस पैरेलल दे रखी हैं, ठीक है, और आपको x Y Z find out करना है। अगर दो लाइंस पैरेलल हैं, देखो बेटा जो क्लूज हमें दिए होते हैं उससे हमें कोई ना कोई चीज़ जरूर फाइंड आउट होगी, ठीक है। तो हमें दो लाइंस पैरेलल है, हम इसको लेके चलते हैं कि दो लाइंस अगर हमें पैरेलल दे रखी हैं तो it means इनके ऊपर बने हुए एंगल जैसे वाई और फिफ्टी, ये कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स हो गए और आपस में इक्वल होंगे। Y is equal to fifty write कर सकते हो आप, Z is equal to sixty write कर सकते हो, ठीक है, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स हैं ये।
अब आपने पूरी बड़ी ट्रायंगल स्मॉल ट्रायंगल लोगे अब आप, ठीक है। A D C, A D C triangle में X plus Y plus Z is equal to one eighty, तीनों एंगल्स का सम क्या हो गया, वन एटी हो गया, ठीक है। वाई और जेड की वैल्यू आप फाइंड आउट कर चुके हो ऑलरेडी, ठीक है। तो ये आप पुट कर दोगे और एक्स की वैल्यू यहाँ से फाइंड आउट कर लोगे, understand. See the eleventh question, यहाँ पर भी आपको फिगर दे रखी है, इसके अकॉर्डिंग आपने एक्स और वाई की वैल्यू जो फाइंड आउट करनी है, ठीक है। तो मैंने पहले क्या लिया, देखो यहाँ पर एंगल आपके पास दो ट्रायंगल्स बन रही हैं, ये ए बी जी ट्रायंगल, एक ए सी डी या ए डी सी भी कह सकते हो इसको, दो ट्रायंगल्स बन रही हैं, ठीक है, और एक बड़ी वाली ट्रायंगल ए बी सी, तो आप किसी के भी अकॉर्डिंग ले सकते हो, ठीक है। पहले मैं ये ले रही हूँ ए डी सी ट्रायंगल ले रही हूँ, ठीक है। ए डी सी में देखिए अब क्या है, तीनों एंगल्स का सम आप वन एटी कर लोगे, एक्स प्लस सेवेंटी प्लस ये आपको स्क्वायर बना रखा है ना यहाँ पर, इट मीन्स ये नाइन्टी डिग्री का एंगल है, ninety is equal to one eighty, ठीक है। अब ninety plus seventy one sixty आ गया, राइट साइड में माइनस हो जाएगा जाके, एक्स की वैल्यू आपके पास आ गई ट्वेंटी, एक्स फाइंड आउट हो गया आपके पास, ठीक है। अब मैं बड़ी ट्रायंगल ले रही हूँ ए बी सी, इसमें तीनों एंगल्स का ए बी सी का सम क्या है, वन एटी है, ठीक है। ए की वैल्यू कितनी है, थर्टी, देखो ए के ए के ऊपर दो एंगल्स बन रहे हैं, थर्टी प्लस एक्स, ठीक है, थर्टी और एक्स, तो दोनों को मैं लूँगी ए की जगह पर, थर्टी प्लस एक्स, बी की वैल्यू वाई है, सी की वैल्यू सेवेंटी है, is equal to one eighty. X आप ऑलरेडी निकाल चुके हैं, यहाँ पर पुट कर दीजिए ट्वेंटी, ठीक है। इन सबको प्लस करके आप राइट साइड में ले जाइए, आपके पास वाई की वैल्यू फाइंड आउट हो जाएगी, अंडरस्टैंड। तो ऐसे बेटा आपको सभी ये क्वेश्चंस जो हैं अच्छे से समझने हैं, ठीक है, और नोटबुक के ऊपर राइट करने हैं। Thank you.